कि इन्होंने उस सदी में, उस सदी में वुमेन History और feminist History को इंपॉर्टेंस देते हुए उनके अधिकारों के बारे में लिखना शुरू किया। कितनी बड़ी बात है दोस्तों, feminist History के बारे में उस जमाने में जब मेल डोमिनेंट चरम सीमा पर था, मेल डोमिनेंट, डोमिनेटेड सोसाइटी में उस जमाने में इतनी स्ट्रांगली किताब लिखना, वो भी फेमिनिज्म के ऊपर, एक बहुत कमेंडेबल चीज है। हेलो एवरीवन, मैं हूं jayesh rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं क्लास 10th maharashtra board का history chapter number 2 historiography Indian tradition, और ये है इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर, आखिरी वीडियो पार्ट के अंदर हम आज और भी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण चीजें सीखने वाले हैं जो बोर्ड एग्जाम के लिहाज से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। जी हां दोस्तों, in the previous video lecture we studied about colonial historiography, orientalist historiography and nationalistic historiography. अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जरूर इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, History, ज्योग्राफी और कई अलग-अलग सब्जेक्ट्स के इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। तो जरूर इस चैनल पर अपना प्यार बरकरार रखिएगा। दोस्तों बात करें आज के लेक्चर की, तो यहां पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं अलग आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क्स की जो आए पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में। जी हां, आजादी के बाद एक नया फ्रेमवर्क, एक नया, अ, आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क सामने आया और दोस्तों इन्हें तीन हिस्सों में यहां पर हमारे टेक्स्ट बुक में प्रेजेंट किया गया है, जिसमें marxist History, subaltern history और feminist History बहुत अहम है। जी हां दोस्तों, marxist History, subaltern history और feminist History, ये तीन टाइप्स या ये तीन इंपॉर्टेंट आंसर्स कह लीजिए हम आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। Now along with writing of dynastic histories, the culture, social, economic histories were also being written. यानी कहीं ना कहीं अब हम मॉडर्नाइज हो रहे थे, धीरे-धीरे ट्रेडिशन के, अ, आगे हम बढ़ रहे थे, कहीं ना कहीं हमारा जो स्टाइल था राइटिंग का वो अब चेंज होने लगा था, इवॉल्व होने लगा था। जैसा कि कई हिस्टोरियंस ने बार-बार कहा कि it is necessary to include all aspects of human life in history, तो वही करने की कोशिश जो है अलग-अलग हिस्टोरियंस कर रहे थे और उसी में ये तीन महत्वपूर्ण जो है हम कह सकते हैं, अ, marxist History, subaltern History और feminist History. यहां पर दोस्तों हमने, अ, बॉटम मोस्ट रैंक के बारे में भी जानने मिलेगा। इसके अलावा हमें फेमिनिज्म और feminist History को कैसे बढ़ावा मिला उसके बारे में भी हम जानेंगे और साथ ही साथ marxist History के अंदर कार्ल मार्क्स की थ्योरी को इंडिया और Indian Tradition में कैसे अपना करके एक नई शुरुआत की उसके बारे में भी जानेंगे। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले बात करते हैं marxist History की। तो जैसा कि आप जानते हैं नोटेबल स्कॉलर में हमने पढ़ा था कार्ल मार्क्स के बारे में, और कार्ल मार्क्स कहते हैं कि भैया there are two types of people in the world, the haves and the have nots. Haves वो होते हैं जिनके पास सब कुछ होता है, मींस ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, अधिकार होते हैं सारे, और have nots वो होते हैं जिनके पास कुछ भी नहीं होता। और ऐसी सिचुएशन में क्लास स्ट्रगल शुरू हो जाता है दोस्तों, और जो हैव्स होते हैं ना वो have nots को एक्सप्लॉइट करते हैं। बस इसी के क्लास स्ट्रगल की History को हम marxist historiography कहते हैं। और इसी का जन्म हमारे देश में भी हुआ। दामोदर कोसाम्बी जैसे कई महान शख्सियत थे जिन्होंने marxist History को एक अलग रंग और रूप दिया हमारे देश में। The concern of the means of production, modes of production and the industrial relations were at the center in the writings of Marxist historians. यानी means of productions हो या modes of production हो, ऐसे कई अलग-अलग मुद्दे हमारे देश में भी बढ़ चढ़कर आगे आए। Accordingly, to analyze the impact of every social event of significance has remained the basic theme of Marxist historiography. Basically दोस्तों, कहीं ना कहीं आपने, अ, नाइनटीन सेवेंटीज़ या उससे पहले जो आज़ादी का काल था, आज़ादी के बाद का पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा था, उसमें कई पिक्चरों में भी आपने देखा होगा जहां पर मिल वर्कर्स के ऊपर कई अत्याचार होते हुए दिखाया गया है। तो ये सब चीजें जो होती थी इनके बारे में भी marxist History ने आवाज उठाई। दोस्तों याद रखिए, Marxist historians in India studied the transition within the caste system also. जो जाति पाति का भेदभाव होता था उसे भी स्टडी करके एनालाइज करने का काम marxist हिस्टोरियंस ने किया। और इसी में दोस्तों कुछ नाम बहुत ही अहम हैं। Among the notable Indian historians who adopted Marxist ideological framework, scholars like Damodar Dharmanand Kosambi, जिनका चेहरा आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही जबरदस्त इनका काम था marxist History और उसकी आइडियोलॉजी को आगे ले, आगे लेकर जाने में। Damodar Dharmanand Kosambi, comrade Shripad Amrut Dange, Ramsharan Sharma, comrade Sharad Patil have contributed notably. इनका योगदान बहुत जबरदस्त रहा है। स्पेशली अगर यहां पर बात करें तो कॉमरेड डांगे ने, अ, कम्युनिस्ट पार्टी यानी इंडियन कम्युनिस्ट पार्टी जो देश में आज भी है और इसके, अ, कई स्टेट्स के अंदर इनकी सरकारें भी थी, इलेक्शंस भी ये लोग लड़ते हैं और कम्युनिस्ट पार्टी की ओर से अपना जो है आइडियोलॉजी सामने लोगों के रखते हैं। तो कॉमरेड डांगे जो थे, he was one of the founder members of the Indian Communist Party. Primitive Communism to Slavery, the book written by him represents Marxist historiography. इनकी ही लिखी गई किताब प्रिमिटिव कम्युनिज्म टू स्लेवरी, ये जो किताब थी ये बहुत अच्छी तरीके से marxist History को प्रेजेंट करती है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों marxist History को आप समझ पा रहे होंगे। इन कुछ महानुभावों की वजह से, इन नोटेबल स्कॉलर्स की वजह से marxist History इंडिया में भी प्रखरता से सामने आई और इन्होंने भी bottom most ranks of the society को स-, सही तरीके से प्रेजेंट करने की कोशिश की। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अगली History जो है वो है subaltern history. इस शब्द का मतलब समझ लीजिए, subaltern means the bottom most ranks. जी हां, हमारे समाज के अंदर कई रैंक्स क्रिएट कर दिए गए थे और शुरुआत से लेकर आज तक कई बार कास्टिज्म, जाति पाति का भेदभाव हमें देखा, देखने मिलता है। दोस्तों subaltern history, the seeds of subaltern history are found in the Marxist historiography itself. यानी marxist historiography से ही हम ये चीजें सीखे और subaltern history के, अ, ओर बढ़े। The role of the Italian historian Antonio Gramsci is very important in developing the idea that history should be written starting from the bottommost ranks of the people in the society. यानी कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो एंटोनियो ग्राम्स्की थे, इन्होंने पहले ही ये बात कह दी थी कि it is very essential to Never ignore, never ignore the bottom most ranks of the society. ये आपको पिरामिड के जरिए भी नजर आ रहा होगा दोस्तों, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, अनटचेबल्स, आदिवासी, ऐसा एक पिरामिड हमारे समाज में खड़ा हो गया था। और इस पिरामिड में जो निचले स्तर पर थे इन्हें हमेशा से इग्नोर कर दिया जाता था, इनके साथ दुर्व्यवहार होता था, एक्सप्लॉइटेशन होता था। ये ना हो इसीलिए ये subaltern history के जरिए उनकी दुख, उनके पीड़ा और उनकी साथ जो व्यवहार होता है उसे प्रेजेंट करने की कोशिश की ताकि ये बंद हो सके। समाज में आज भी कई जगहों पर ये चीजें होती हैं, कास्टिज्म के नाम पर, जाति पाति के नाम पर भेदभाव होता है और हमें ये रोकने की जरूरत है। दोस्तों याद रखिए that bottom most ranks of the people, uh, of people in the society should never be ignored. In fact subaltern means the bottom most ranks itself. तो इस History का मूल सिद्धांत ही है कि बॉटम मोस्ट रैंक पर जो हैं उनके बारे में लिखा जाए, उन्हें समझा जाए, उन्हें ही अच्छे तरीके से पोर्ट्रे किया जाए। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। यहां पर कुछ खास नाम हैं जो subaltern history को बहुत ही स्ट्रांगली हमारे देश में प्रेजेंट करते हैं। महात्मा फुले उनमें से एक हैं। जी हाँ, महात्मा ज्योतिराव फुले। इनके बारे में हमने बहुत सारी History की किताबों में पढ़ा होगा, लेकिन खास चीज इनकी यही है कि महात्मा ज्योतिराव फुले जी ने हमेशा से हमेशा से शूद्र का, दलितों का, पिछड़ों का साथ दिया और उनके बारे में प्रखरता से लिखते रहे। Mahatma Phule unfolded the history of Shudra Atishudra communities in his book Gulamgiri. जी हां, गुलामगिरी इस किताब के अंदर उन्होंने शूद्र और अतिशूद्र की कंडीशन को बखूबी पेश किया, जिसके जरिए लोगों के मन में यह भाव जागा कि भाई इनके साथ दुर्व्यवहार नहीं होना चाहिए। He drew attention to the exploitation of women, Shudras and Atishudras done under the name of religion. ये जाति पाति धर्म के नाम पर जो भेदभाव होता था उसकी तरफ अपनी किताब के जरिए इन्होंने ध्यान केंद्रित किया। The terms Shudra and Atishudra indicates the bottom most ranks in the caste system. तो दोस्तों कुछ ऐसा योगदान था महात्मा ज्योतिराव फुले जी का। दोस्तों जब बात आती है दलितों की, पिछड़ों की और बॉटम मोस्ट रैंक्स की, तो ये नाम हमेशा प्रखरता से आगे आता है, श्री डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर जी। हमारे संविधान के शिल्पकार इन्हें हम मानते हैं और कई जबरदस्त किताबें भी इन्होंने लिखी हैं। इन्होंने बहुत ही प्रखरता से, बहुत ही स्ट्रांगली दलितों को और पिछड़ों को अपना हक दिलाने की लड़ाई लड़ी है। The role of the people belonging to Dalit caste is very significant in shaping of various cultural and political aspects of India. दोस्तों, however, their role was not duly acknowledged in the colonial and nationalistic historiography. यानी कहीं ना कहीं ये जो इनका इंपॉर्टेंट रोल था दलितों का, इसे एक्नॉलेज नहीं किया गया, इसे उतना अच्छे से प्रेजेंट नहीं किया गया हमारे कॉलोनियल हिस्टोरिक टाइम में और नेशनलिस्टिक हिस्टोरिक टाइम में भी। तो that is why there needed to be a person who should stand for them and should at least अच्छे से जो इनके बारे में लोगों को बता सके, और वही किया डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने। Doctor Baba Saheb Ambedkar focusing on this fact consistently wrote about it. Yes my dear students, इन्होंने ही शुरुआत की दलितों को अच्छे से पेश करने की और उनके साथ हो रहे दुर्व्यवहार को दूर करने की। Two of his books, Who were the Shudras and the untouchables may be cited as examples of history of subaltern type. तो इनका समावेश भी subaltern type of history में होता है क्योंकि ये भी bottom most ranks of the society की ओर रोशनी डालते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कंट्रीब्यूशन ऑफ महात्मा ज्योतिराव फुले और डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर आप समझ पा रहे होंगे। बढ़ते हैं दोस्तों कुछ अंतिम, अ, इस चैप्टर के पार्ट पर, जहां पर feminist History के बारे में बताया गया है। Over a significant period of time mainly male scholars were involved in writing of Indian history. शुरुआत से ही ऐसा देखा गया कि मेल काउंटर पार्ट को ज्यादा फुटेज मिल रहा है, ज्यादा तवज्जो मिल रहा है। ज्यादातर हिस्टोरियंस जो थे बड़े-बड़े, ये सारे मेल हिस्टोरियंस ही थे, फीमेल्स को इग्नोर कर दिया गया था। ऐसा नहीं ना होना चाहिए और इसीलिए ये बहुत जरूरी था कि फीमेल हिस्टोरियंस खुद बढ़ चढ़ के आगे आए और अपना पर्सपेक्टिव लोगों तक पहुंचाएं। As a result, the role and achievements of women in history remained neglected. इनको भाव नहीं दिया गया, फुटेज नहीं दिया गया, गलत हो रहा था ना। यस, इसी को रोकना जरूरी था। To highlight this fact was a major task faced by the feminist historians. Also, it was important to study and compile the historical writings of women. ये बहुत जरूरी था कि जो हिस्टोरिक वर्क जो वुमेन्स ने किया है, फिर वो आजादी की लड़ाई में उनका हिस्सा हो या उन्होंने किस तरह से अपने, अ, आप को एकदम मजबूती से हमेशा हर कदम पर, हर कॉन्सिक्वेंस में, हर सिचुएशन में रखा, वो भी जानना बहुत जरूरी था। It was also necessary to rethink of women's position in society in history, और इसीलिए feminist History बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इसमें एक नाम बहुत ही प्रखरता से सामने आता है। Among women authors writing about women in the nineteen century, see Tarabai Shinde was the foremost one. जी हां, आप देख सकते हैं ताराबाई शिंदे का नाम सबसे ऊपर है। आज के इस दौर में हम देखते हैं जहां पर कई बड़े-बड़े फीमेल सेलिब्रिटीज हैं जिन्होंने, अ, फेमिनिज्म के बारे में बहुत जबरदस्त तरीके से अपनी बातें रखी हैं, लेकिन आज के दौर में शायद ये थोड़ा आसान भी है। पहले के जमाने में ये करना कितनी बड़ी बात थी और वही ताराबाई शिंदे ने किया। She wrote attacking the male dominated social system and the caste system. Her book Stri Purush Tulna, published in 1882, is acknowledged as the first feminist book in India. यानी इन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम था स्त्री पुरुष तुलना। इन्होंने किताब से ही तुलना करनी शुरू की और कहा कि भैया स्त्री जो है, एक वुमेन जो है, वो कहीं पे भी पिछड़ती नहीं है, वो हमेशा बराबरी पर रहती है और इनफैक्ट कई मामलों में तो आगे भी निकल जाती है। इन 1888, यस, 1888 में the book written by Pandita Ramabai was published entitled the high caste Hindu woman. तो इस प्रकार अलग-अलग लेखिकाओं ने, अलग-अलग feminist हिस्टोरियंस ने बहुत जबरदस्त तरीके से किताबें लिखी और historiography को, फेमिनिज्म को प्रेजेंट किया, जिसमें पंडिता रमाबाई का नाम भी बहुत आगे है। इन्होंने किताब लिखी थी the high caste Hindu woman. बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अगर मैं कंक्लूजन देना चाहूं आपको तो feminist History के अंदर याद रखिए, the feminist literature of the post independence era concentrated on the issues like, क्या लिखते थे फेमिनिज्म के अंदर, feminist History के अंदर, तो वो इन चीजों पर फोकस करते थे, जैसे एम्प्लॉयमेंट ऑफ वुमेन, नौकरियां मिलती हैं या नहीं मिलती वुमेन को, उसके बारे में लिखे जाते थे। साथ ही साथ अगर मिल जाती हैं नौकरियां तो क्या इक्वल सैलरी मिलती है, जितनी मेल को सैलरी उतनी फीमेल को मिलती है क्या, मिल भी जाती है तो क्या वहां पर व्यवहार इक्वल होता है, जैसा मेल काउंटर पार्ट्स का व्यवहार है वैसा ही इनके साथ होता है क्या? क्या छेड़खानी होती है नौकरी पर या ऑफिस में, या कहीं पर कुछ दुर्व्यवहार तो नहीं होता? इन सभी प्रॉब्लम्स के बारे में feminist historiography के अंदर लिखा जाता था। यस my dear students, यहां पर मैं क्लियर कर दूं, issues like employment of women, treatment meted out to them at their workplace, their right to political equality, etc. Among the recently published feminist literature, Meera Kosambi's book Crossing Thresholds, Feminist Essays in Social History is of importance. यानी इस किताब को importance दिया गया है recent uh, जो literature है उसके अंदर। It contains essays on the life of stories of women like Pandita Ramabai and Doctor Rukhmabai, the first practicing lady doctor of India. तो यहां पर कई ऐसी अभी किताबें आने लगी हैं जिसके अंदर वुमेन और उसके रोल को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस दिया गया है, इंपॉर्टेंट समझा गया है और उसे अच्छी तरीके से प्रेजेंट किया गया है। Lot of literature is available unfolding the view point of Dalit women in Maharashtra as well. आप सोच सकते हैं दलितों पर पहले से अत्याचार होते आ रहे थे तो उनकी दलित महिलाएं जो थी उनके ऊपर कितना अत्याचार होता होगा, तो इसके बारे में भी कई किताबें छपी हैं। Doctor Sharmila Rege's work is noteworthy in this context. Sharmila Rege ji की किताब जिसका नाम है राइटिंग कास्ट राइटिंग जेंडर, ये भी एक इस मामले में प्रमुख किताब है, बहुत ही सुपरहिट किताब है। Reading Dalit women's testimonies includes her essay on the autobiographies of Dalit women. तो इस प्रकार दोस्तों feminist historiography के अंदर, feminist History के अंदर ये कुछ चीजें हैं जो आपको हमेशा याद रखनी है। ताराबाई शिंदे का नाम याद रखिए, पंडिता रमाबाई का नाम याद रखिए, मीरा कोसाम्बी की किताब क्रॉसिंग थ्रेशोल्ड का नाम याद रखिए और आखिर में doctor Sharmila Rege's work that is writing caste writing gender, ये भी याद रख लीजिए, नोट डाउन करके ले लीजिए। बढ़ते हैं दोस्तों आगे इस चैप्टर के कंक्लूजन की ओर। दोस्तों चैप्टर का कंक्लूजन सिर्फ इतना ही है कि हमने Indian Tradition और इंडियन Historiography को समझा। हमने शुरुआत की थी एंशिएंट पीरियड से, राजा महाराजाओं से, फिर हम बड़े आगे मिडिवल पीरियड की ओर, फिर मॉडर्न पीरियड की ओर, फिर हमने जाना कॉलोनियल Historiography को। हमने स्लोली एंड स्टेडिली अलग-अलग तरीके से ओरिएंटलिस्ट Historiography को भी समझ लिया और आखिर में आज हमने marxist Historiography यानी marxist History, subaltern History और feminist History को देखा। Thus it is evident that Indian historiography has been influenced greatly by social and political movements, यानी ज्यादातर इंडियन History जो है वो सोशल यानी सामाजिक और पॉलिटिकल यानी पॉलिटिक्स से जुड़ी हुई इवेंट से ही बनी है। It seems that some part of the Indian historiography was also developed outside the influence of these movements, यानी कुछ हिस्से ऐसे हो सकते हैं जो सोशल और पॉलिटिकल के अलावा भी History में दिखाए गए हैं, लेकिन ज्यादातर तो सोशल और पॉलिटिकल मूवमेंट से ही हमारी Historiography भरी पड़ी है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये चैप्टर आप समझ पाए होंगे। इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा नोट्स का। दोस्तों आप वहां से नोट्स इस चैप्टर के डाउनलोड कर लीजिएगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, नाम है स्काई एजुकेशन ऑफिशियल, और वहां पर भी हम लगातार नोट्स वगैरह डालते रहते हैं, तो वहां पे भी आप जुड़ जाइएगा ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें।
साथ ही साथ दोस्तों आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, नाम है sky education, play store app store पर अवेलेबल है। दोस्तों आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, राजगोर जयेश वी मेरा आईडी है, वहां पर भी आप मुझे डाउट्स वगैरह पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, जरूर इसे लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचाइए। हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.